Hello dear students, welcome to my channel Zia tutorial. इस वीडियो में हम बात करेंगे Exercise2.3 और क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट में सॉल्व कर चुका हूँ। आप प्लेलिस्ट में सारे ही इस चैप्टर से रिगार्डिंग वीडियोस को देख सकते हैं। Now let us start with the question number 1 second part. Divide the polynomial p x by the polynomial g x and find the quotient and remainder. तो अब जैसा कि यहाँ पे गिवन है तो मैं इसको यहाँ लिख लेता हूँ डिविडेंड की जगह पर, और क्योंकि ये डिवाइज़र है तो आप देखोगे इसमें जो अरेंजमेंट है वो प्रॉपर नहीं है, यानी एक्स स्क्वायर डिग्री जो एक्सप्रेशन होते हैं वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होनी चाहिए according to zero, according to their powers. जैसे एक्स स्क्वायर है, फिर एक्स, फिर कांस्टेंट हमेशा लास्ट में आना चाहिए। तो x square minus x plus one, तो मैंने रीअरेंज कर लिया है। अब हम डिवाइड करना शुरू करते हैं। तो जैसे कि इस एक्सप्रेशन में सबसे ज़्यादा जो पावर वाला टर्म होता है यानी x to the power four, उसको हम इस एक्सप्रेशन के सबसे ज़्यादा पावर वाले से डिवाइड कर देते हैं। फिर हम देखेंगे कि यहाँ बेस सेम है तो पावर क्या होती है, माइनस होती है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर बचेगा, यानी ये पूरी की पूरी टर्म जो है डिवाइज़र में वो मल्टीप्लाई होगी एक्स स्क्वायर से, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो x square into x square x to the power four हो जाएगा, x into x square x cube हो जाएगा, यहाँ पे माइनस है, यहाँ प्लस है, प्लस माइनस माइनस होता है, और एक्स स्क्वायर वन से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर ही आएगा। इसको हम यहाँ लिख लेंगे x to the power four minus x cube तो यहाँ पे है ही नहीं, तो इसका मतलब इसको अलग लिखा जाए, अगर लिखेंगे, ठीक है, और एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर के नीचे लिखेंगे क्योंकि लाइक टर्म्स को लाइक टर्म्स के नीचे लिखा जाएगा, जो नहीं है उसको अलग लिख देंगे। फिर हम क्या करते हैं, साइन को चेंज करते हैं, प्लस है माइनस, प्लस है माइनस और माइनस है तो प्लस हो जाएगा। ये कट सकता है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, plus minus same variable cancel out हो जाते हैं। यहाँ देखिए दोनों ही माइनस के हैं, तो दोनों ही माइनस के हैं, इसका मतलब यहाँ पर हमारा ऐड हो जाएगा पर साइन माइनस का रहेगा, क्योंकि पहले हम ज़्यादा पावर वाले को लिखते हैं तो ये जो है यहाँ लिखा जाएगा क्योंकि प्लस का हो चुका है इस तरह से, और बाकी की वैल्यू एज इट इज़। अब हम देखेंगे यहाँ सबसे ज़्यादा पावर जो है वो एक्स क्यूब है की है और इसमें सबसे ज़्यादा एक्स स्क्वायर की है। डिवाइड करेंगे अगेन, और यहाँ क्योंकि सेम बेस है डिवाइड में पावर माइनस होती है तो यहाँ पे सिर्फ एक्स बचेगा, x to the power one x ही होती है, तो ये प्लस में आ रहा है, तो अब ये तीनों के तीनों अगेन मल्टीप्लाई होंगे एक्स से, तो x into x square x cube होता है, x into x square x into x x square होता है, प्लस माइनस माइनस यहाँ पे आएगा और एक्स इंटू वन ज़ा एक्स होगा, यहाँ पे प्लस है तो प्लस हो जाएगा। ये सारी की सारी वैल्यू यहाँ पे लिखी जाएगी। अब देखोगे कि एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के नीचे है, यहाँ लिख लेता हूँ, और प्लस एक्स, और साइन को चेंज कर देते हैं, साइन चेंज कर दिया मैंने, ये दोनों सेम थे, प्लस माइनस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। यहाँ देखिए प्लस माइनस में तो चार में से एक जाएगा तो तीन बचेगा, क्योंकि चार बड़ा है तो इसका लगेगा, और उनके साथ जो वेरिएबल था वो लगा देंगे। यहाँ पे भी वही चीज़ की जाएगी, तो चार में से एक गया तो तीन बचेगा, क्योंकि ये बड़ा है तो इसका प्लस आ जाएगा।
और प्लस का फाइव इस तरह से आएगा। अब देखो कि सबसे ज़्यादा जो पावर है वो थ्री एक्स स्क्वायर की है माइनस में, और वो सबसे ज़्यादा पावर एक्स स्क्वायर से डिवाइड होगा। तो यहाँ से ये दोनों कैंसिल आउट होंगे, माइनस का थ्री बचेगा। इसका मतलब ये दोनों जो है, ये तीनों एक्स स्क्वायर ये इससे यानी माइनस थ्री से मल्टीप्लाई होंगे, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, three into x three x हो जाएगा, और थ्री वन ज़ा थ्री होता है, थ्री वन ज़ा तो माइनस में जाएगा, और ये यहाँ पे लिख लिया जाएगा कुछ इस तरह से plus three x minus three. हम क्या करेंगे, साइन को चेंज करते हैं, तो आप देखोगे साइन चेंज है और ये दोनों कट जाए कट जाएगा, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये दोनों प्लस हैं तो प्लस आ जाएगा। तो आप देखोगे हमें बताना था कि क्वोशेंट और रिमाइंडर क्या है। क्वोशेंट जो है हमारा, यानी ये किससे मल्टीप्लाई करने पे आया, माइनस थ्री पे, तो हमारा जो क्वोशेंट है वो x square plus x minus one आ चुका है, और जो रिमाइंडर है वो एट आ चुका है। यही हमें सवाल में करना था। आई होप आपके समझ में आया होगा। फिर भी कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, कोई दुविधा हो, please let me know in the comment and please subscribe to my channel and thanks for watching my videos.